देखिए आपका एविडेंस में लिखवाया जा रहा था, ये आपका ये स्मृति ताज़ा करना हम लिखवाए थे, मेमोरी रिफ्रेश करना। अगला क्वेश्चन बनाइए भाई, साक्षी की विश्वसनीयता पर प्रश्न बनाइए। किसी साक्षी की विश्वसनीयता पर, ये भी आ चुका है क्वेश्चन। किसी साक्षी की विश्वसनीयता पर किन आधारों पर, किन आधारों पर आपत्ति की जा सकती है, किन आधारों पर ऑब्जेक्शन यानी कि आपत्ति की जाती है, उनका वर्णन करिए, उनका वर्णन करिए। लिखिए पैराग्राफ चेंज करके। भारतीय साक्ष्य अधिनियम, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 155 में 155, भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 155 में उन आधारों का उल्लेख किया गया है, उन आधारों का उल्लेख किया गया है जिन पर किसी साक्षी की, जिन पर किसी साक्षी की विश्वसनीयता पर विश्वसनीयता पर आक्षेप किया जा सकता है। किसी साक्षी की विश्वसनीयता पर आक्षेप किया जा सकता है। ये आधार निम्नलिखित है। ये आधार निम्नलिखित है। ये आधार निम्नलिखित है। इधर सटाइए, उधर और हाँ उधर सटा दीजिए, अब हिलेगा नहीं। देखिए भाई आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड करके लिखिए। लिखिए पहला, ऐसे व्यक्तियों ऐसे व्यक्तियों के साक्ष्य द्वारा, ऐसे व्यक्तियों के साक्ष्य द्वारा, हेडिंग में है ये, थोड़ा मोटे में लिखना है। ऐसे व्यक्तियों के साक्ष्य द्वारा, कामा दीजिए, जो यह परिसाक्ष्य देते हैं कि, जो यह परिसाक्ष्य देते हैं कि, परिसाक्ष्य देते हैं कि साक्षी के बारे में, साक्षी के बारे में। अपने ज्ञान के आधार पर, साक्षी के बारे में अपने ज्ञान के आधार पर। वे उसे विश्वसनीयता का अपात्र समझते हैं। वे उसे विश्वसनीयता के अपात्र समझते हैं।
लिखिए पैराग्राफ चेंज करके व्याख्या इसमें। वह पक्षकार वह पक्षकार जिसके विरुद्ध किसी साक्षी ने, वह पक्षकार जिसके विरुद्ध किसी साक्षी ने साक्ष्य दिया है, वह पक्षकार जिसके विरुद्ध किसी साक्षी नहीं, वह पक्षकार जिसके विरुद्ध किसी साक्षी ने साक्ष्य दिया है, अन्य साक्षियों से यह साबित कर सकता है कि अन्य साक्ष्यों से यह साबित कर सकता है कि उसके ज्ञान में साक्षी विश्वास के योग्य नहीं है। उसके ज्ञान में उसके ज्ञान में साक्षी विश्वास के योग्य नहीं है। जैसे जैसे वह झूठ बोलने के लिए प्रसिद्ध है, जैसे वह झूठ बोलने के लिए प्रसिद्ध है, ये दिखाया जा सकता है। सेकंड में लिखिए अब, दूसरा या सेकंड। इस बात का साक्ष्य पेश करके कि साक्षी ने इस बात का साक्ष्य पेश करके कि साक्षी ने रिश्वत की प्रस्थापना स्वीकार कर ली है। साक्षी ने रिश्वत की प्रस्थापना स्वीकार कर ली है।
या उसे अपना साक्ष्य देने के लिए, या उसे अपना साक्ष्य देने के लिए कोई अन्य भ्रष्ट उत्प्रेरणा मिली है, उसे अपना साक्ष्य देने के लिए कोई अन्य भ्रष्ट भ्रष्ट उत्प्रेरणा मिली है, यानी कि तुम गवाही दो, तुम तुम्हें हम नौकरी दिलवा देंगे, तो ये करवा देंगे, तुम्हारी भलाई करवा देंगे, यानी कि आपका ये उसे क्या दिया गया? प्रलोभन, कि तुम झूठी गवाही क्या कर दो, या तो रिश्वत झूठी गवाही दो और पाँच लाख क्या करो पाओ, या भ्रष्ट उत्प्रेरणा दी गई है। अटैक इस पर कि इस आधार पर किया जा सकता है कि यह साक्षी विश्वास के योग्य। लिखिए इसको, यदि किसी यदि किसी पक्षकार ने यदि किसी पक्षकार ने किसी साक्षी को यदि किसी पक्षकार ने किसी साक्षी को अपने पक्ष में साक्ष्य देने के लिए अपने पक्ष में साक्ष्य देने के लिए रिश्वत देने की प्रस्तावना की हो, तब इस तथ्य को तब इस तथ्य को इस अधिनियम की धारा एट के तहत तब इस तथ्य को इस अधिनियम की धारा एट के तहत माने आठ के तहत सुसंगत तथ्य के रूप में साबित किया जा सकेगा। सुसंगत तथ्य के रूप में साबित किया जा सकेगा।
तथा इस आधार पर साक्षी की विश्वसनीयता पर तथा इस आधार पर साक्षी की विश्वसनीयता पर आक्षेप किया जा सकेगा। ऑब्जेक्शन। साक्षी की विश्वसनीयता पर आक्षेप किया जा सकेगा। इसी लाइन में लिखिए, यह दर्शित करने के लिए साक्ष्य दिया जा सकेगा। यह दर्शित करने के लिए साक्ष्य दिया जा सकेगा कि साक्षी को साक्ष्य देने के लिए, कि साक्षी को साक्ष्य देने के लिए कोई अन्य भ्रष्ट उत्प्रेरणा मिली है। साक्षी को साक्ष्य देने के लिए कोई अन्य भ्रष्ट उत्प्रेरणा मिली है। तीसरा पॉइंट लिखिए, ये दूसरा आधार बताया गया जहाँ की साक्षी की विश्वसनीयता पर क्या किया जाएगा, अटैक। तीसरा लिखिए, किसी साक्षी की विश्वसनीयता, किसी साक्षी की विश्वसनीयता पर आक्षेप उसके द्वारा की गई, कही गई, उसके द्वारा कही गई पिछले कथनों का खंडन करके, पिछले कथनों का खंडन करके किया जा सकेगा। पिछले कथनों का खंडन करके किया जा सकेगा।
लिखिए पैराग्राफ चेंज करके। किसी साक्षी के वर्तमान साक्ष्य से, पैराग्राफ चेंज करके लिखिए। किसी साक्षी के वर्तमान साक्ष्य से उसके असंगत पिछले कथनों को, उसके पिछले असंगत कथनों को साबित करके साबित करके उसकी विश्वसनीयता पर आक्षेप किया जा सकेगा। उसकी विश्वसनीयता पर आक्षेप किया जा सकेगा। पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, उदाहरण या इलस्ट्रेशन। ख की हत्या के लिए क पर आरोप लगाया गया है। ख की हत्या के लिए, ख की हत्या के लिए क पर आरोप लगाया गया है। ग कहता है कि, ग मने सी, ग कहता है कि ख ने मरते समय, ग कहता है कि ख ने मरते समय घोषित किया था कि, घोषित किया था कि क ने ख को वह घाव किया था, क ने ख को वह घाव किया था जिससे वह मर गया है, जिससे वह मर गया है।
पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, यह दर्शित करने के लिए, यह दर्शित करने के लिए साक्ष्य दिया जाता है कि, यह दर्शित करने के लिए साक्ष्य दिया जाता है कि किसी पूर्व अवसर पर, यानी कि पहले किसी पूर्व अवसर पर ग ने कहा था कि, ग ने कहा था कि घाव क द्वारा, ग ने कहा था कि घाव क द्वारा या उसकी उपस्थिति में नहीं किया गया था, घाव क द्वारा या उसकी उपस्थिति में नहीं किया गया था। यह साक्ष्य ग्राह्य होगा, क्योंकि दोनों पुरानी बातें और नई बातें में क्या पैदा हो गया, विरोधाभास। पहले कहा था कि कौन ने घाव नहीं पहुंचाया और बाद में कह रहा है कि कौन ने पहुंचाया, तो आपका दोनों बातों में छत्तीस का आंकड़ा, यानी कि दिखाया जा सकता है कि पहले ये कहा था, बाद में ये कह रहा है, अतः इस पर विश्वास किया जाए कि नहीं। जैसे मौर्य जी हैं, पहले कहे कि तीन लोग थे, फिर कहें कि पांच लोग थे, यानी कि पलटू बाबा हो जाएंगे, तो इनकी बातों पर विश्वास करना क्या हो जाएगा, मुश्किल। भाई पहले कहा था कभी कि नहीं कौन ने घाव नहीं पहुंचाया, अब आकर कह रहा है कि कौन ने पहुंचाया, तो असंगत बातें, जो व्यक्ति परस्पर विरोधी बातें करता है, क्या उसकी सुनवाई होगी कि नहीं, नहीं होगी। आक्षेप किया जाता है। आपका एक और आक्षेप का आधार था, लेकिन अब वो चूंकि आपका कह सकते हैं कि समाप्त हो गया है 2002 द्वारा, उसको नहीं लिखना है। पर अगर आप चेंज करके लिखे अभी स्पष्टीकरण, अभी तीन चार लाइन और इस क्वेश्चन में बचा है। हेडिंग डाल लीजिए स्पष्टीकरण। कोई साक्षी जो किसी अन्य साक्षी को, कोई साक्षी जो किसी अन्य साक्षी को विश्वसनीयता के लिए अपात्र घोषित करता है, विश्वसनीयता के लिए अपात्र घोषित करता है। अपने से की गई मुख्य परीक्षा में, अपने से की गई मुख्य परीक्षा में। अपने विश्वास के कारणों को, अपने विश्वास के कारणों को चाहे न बताए, चाहे न बताए, कामा दीजिए, किंतु प्रति परीक्षा में, किंतु प्रति परीक्षा में उससे उनके कारणों को पूछा जा सकेगा। प्रति परीक्षा में उससे उनके कारणों को पूछा जा सकेगा। फिर कामा दीजिए। और उन उत्तरों का, और उन उत्तरों का फिर कामा दीजिए, जिन्हें वह देता है, जिन्हें वह देता है, कामा दीजिए, खंडन नहीं किया जा सकता, खंडन नहीं किया जा सकता, फिर कामा दीजिएगा। तथापि यदि वे मिथ्या हो, तथापि यदि वे मिथ्या हो माने झूठे हों, तथापि यदि वे मिथ्या हो तो तत्पश्चात, तो तत्पश्चात उस पर मिथ्या साक्ष्य देने का, तत्पश्चात उस पर मिथ्या साक्ष्य देने का आरोप लगाया जा सकेगा, आरोप लगाया जा सकेगा।
देखिए आपका ये क्वेश्चन अभी पढ़ाया नहीं गया है आपका, मैंने भले लिखवा दिया गया। अगला क्लास भाई कल चलेगा सुबह आपका, सुबह नौ बजे आइए तो आपका ये आईपीसी में अभी लेक्चर चलेगा। इधर एक दो और अपराध हो जाए तब दो दिन लिखवाया जाए लगातार, आपका दो दिन में कंप्लीट हो जाएगा। इधर एविडेंस में कल आपका मुख्य परीक्षा और उसका उद्देश्य और क्षेत्र और पुनः परीक्षा, पहले दो परीक्षाएँ लिखवा दी जाएँ। तो ये दो परीक्षाएँ छोटी छोटी हैं, आपका डेढ़ डेढ़ दो दो पेज का। फिर आपका स्टापेल बचा है और विशेषाधिकृत संसूचनाएँ। तो आपका कल ये देखते हैं विशेषाधिकृत या स्टापेल कोई उठाते हैं, एक दो दिन और आपका लिखिए तब लेक्चर चलेगा, क्योंकि इधर अब समाप्त होने वाला है लास्ट में। तीन चार क्वेश्चन और बचे हैं, जो लेक्चर तो एक ही दो दिन में हो जाएँगे। तो कल आपका जो शेड्यूल रहेगा आईपीसी में लेक्चर चलेगा। एक्सटार्शन कब लूट में कन्वर्ट होगा इसको पुनः एक बार बताया जाएगा, यानी कि जो शब्द कुछ आपका जो समस्याएँ आई हैं पुनः एक बार बताते हुए डकैती और तब कई में अंतर। तो डकैती तो पाँच मिनट का आपका है, आपका कोई अब उसके बाद अंतर बता दिया जाएगा। फिर आप आपराधिक दुर्विनियोग पढ़कर आइए, आपराधिक न्यास भंग, ये भी दोनों आपका ये कल प्रयास करेंगे निपट जाए। तो कल क्लास चलेगा भाई सुबह नौ बजे से आपका।